जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड ए भाव पढ़ता है और उनमात के उपचार में प्रयोग किया जाता है, ओलिजा दस टैबलेट का उपयोग खाने के साथ या बिना करें, हाला कि इसे हर दिन एक ही समय पर लेने की सलाह दी जाती है, क्योंकि इससे शरीर में दवा का एक समान स्तर बनाए रखने में मदद मिलत है, इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी मिले, और यदि आपने एक खुराक को याद किया है, तो जैसे ही आपको याद आए, इसे ले ले, अपने डॉक्टर से बात किये बिना इस दवा को अचानक बन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस से आपके लक्षन और खराब हो सकते हैं, इस दवा के कुछ सामाने साइड इफेक्ट्स में मूह में सूखापन, कब्ज, मानस्पेशियों में जकडन और बेचैनी शामिल हैं, प्रारंब में जब आप स्थिती बदलते हैं, तो या दवा रक्चाप में अचानक गिरावट का क भावित करती है, तब तक गारी न चलाएं, या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यक्ता हो, हाला कि यह दवा आपके वजन, रक्च शरकरा और कॉलेस्ट्रॉल के स्तर को बढ़ा सकती है, लेकिन स्वस्थाहार लेकर और नियमित करने से इस दुषप्रभाव को कम किया जा सकता है, आपको सतक रहना चाहिए क्योंकि दुरलब मामलों में यह बहुत अधिक रक्त शरकरा किस तर या दौरे जैसे गंभीर दुषप्रभाव पैदा कर सकता है, वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपक को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकान पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद.